हेलो शैडो फैमिली, तो कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी अच्छे होंगे और आप लोग हमेशा अच्छे रहो। तो आज जो हमारा टॉपिक रहेगा, बहुत से लोगों को डाउट होता है order blocks and order blocks को लाइक हम P O I A O I कुछ भी बोलते हैं, तो मैक्सिमम हम बोलते हैं ऑर्डर ब्लॉक या लाइक आप लोगों ने सुना होगा डिमांड एंड सप्लाई। तो इन एस एम सी हम लोग डिमांड एंड सप्लाई कहाँ पे ड्रॉ करेंगे एंड हम अपना वो चेक करेंगे बैंक निफ्टी में, ठीक है। बैंक निफ्टी में हम देखेंगे स्टॉक मार्केट में करंट मैपिंग मार्केट क्या वेव कर रहा है एंड मार्केट किस तरीके से वहाँ पे मूवमेंट दे रहा है, वो चीज़ें हम क्या करेंगे बैंक निफ्टी में चेकआउट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ग्राफिकली बता देता हूँ, then उसके बाद हम चार्ट पे एग्जांपल देखेंगे, ठीक है। आपको पता है मार्केट में विदाउट इंड्यूसमेंट हम लोग हाई एंड लो कंफर्म नहीं करते, ठीक है। हाई एंड लो हम लोगों को कंफर्म नहीं होता है। तो सिंपल सा ये मैंने आपके सामने ड्रॉ किया, ओके। फर्स्ट इंटरनल लो हम लोगों का होता है इंड्यूसमेंट, एंड इंड्यूसमेंट जब मार्केट लेता है then उसके बाद होता है हम लोगों का यहाँ पर break of structure. After break of structure again हमें वेट करना है मार्केट क्या करे हमारा इंड्यूसमेंट ले। एंड इंड्यूसमेंट लेने के बाद अब सिंपल बेस पे देखो, ये हाई, ये लो, ये हाई, इसका कोई नीचे प्रीवियस में लो था, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केट ने मूवमेंट दिया। अब हम बात करें कि हमें हमारा ऑर्डर ब्लॉक या पीओआई कहाँ देखना है, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, वो हमें कहाँ पे देखना है। पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट मीन एक ऐसा लेवल जहाँ पे बायर्स या सेलर्स को इंटरेस्ट होता है मार्केट को बाय और सेल करने की, ठीक है। आपने जैसे देखा है हर एक डिमांड पे मार्केट बाय नहीं देता है, सेम इसलिए डिमांड्स भी देखना पड़ता है कि जो हमारे बायर्स उनको वहाँ पे इंटरेस्ट है बाय करने का या नहीं, इसलिए वहाँ पे इम्बैलेंस होना जरूरी है। तो सबसे पहले याद रखना आपको ये चीज़ आनी जरूरी है स्ट्रक्चर मैपिंग, ठीक है, क्योंकि इंड्यूसमेंट के बाद हम बाय करते हैं कि एक्सट्रीम लेवल पे हम बाय करते हैं। तो दो जोन होते हैं। अब आप एक जोन ड्रॉ करोगे अपने एक्सट्रीम पॉइंट पे, लाइक ये वाला, एंड मेक श्योर एक चीज याद रख लेना, इस एक्सट्रीम पॉइंट से ऊपर आपके पास क्या बचा होना चाहिए। यहाँ पे अगर आपके पास इम्बैलेंस नहीं है तो आपका जोन वैलिड नहीं होगा, ठीक है। कोई लोग गलती क्या करते हैं, लाइक इम्बैलेंस यहाँ होता है, ठीक है, तो उसके नीचे जो कैंडल का जोन होता है वो ये ले लेते हैं। जैसे लाइक वहां पे वो एक कैंडल थी तो वो एक कैंडल का जोन लिया, बट नहीं, एक्चुअल में जोन जो जाएगा आपका वो इस लो के नीचे जाएगा। वो कहाँ जाएगा आप लोगों को, इस लो के नीचे। तो ये चीज याद रखना है, जहां इम्बैलेंस है वहां से जोन ड्रॉ करना पड़ेगा स्विंग लो तक। सेम क्या होता है ना, कई बार हम लोग पुल बैक्स पे जैसे जोन ड्रॉ करते हैं, लाइक ये हमारा पुल बैक था एक, हमने जोन यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, बट उसका एसएल यहाँ पे ही हमारा सेफ रहेगा। जोन के नीचे लगाएंगे एसएल तो हमारा हिट हो जाएगा। सेफर साइड यही है, ऐसा कुछ नहीं है सेफर साइड लगाओगे एसएल हिट नहीं होता, एसएल हिट होता है जब मार्केट को लिक्विडिटी लेनी है, मार्केट लेता है, बट आपका कम चांसेस रहते हैं कंपेयर कि आप उस कैंडल के लो के नीचे लगा रहे हो, ठीक है।
तो वापस बैक टॉपिक पे आते हैं हम, तो एक जोन देखते हैं हम अपना इंड्यूसमेंट से नीचे वाले पुल बैक पे, वहाँ पे भी क्या होना चाहिए, आपके पास इम्बैलेंस अवेलेबल होना चाहिए। अब कुछ लोगों को डाउट आता है कि जब हम ऑर्डर ब्लॉक देखते हैं तो हम पुल बैक से एक कैंडल ऊपर देख सकते हैं या दो या तीन। तो देखो अगर इम्बैलेंस आपका यहाँ पे है तो यहाँ से यहाँ पे भी आप जोन देख सकते हो, लाइक यहाँ से चाहे वो दस कैंडल बाद हो, ऐसा कुछ नहीं है कि नीचे ही देखना है आपको बॉटम में, आप ऊपर भी जा सकते हो, बट इम्बैलेंस होना जरूरी है, ठीक है। एंड इम्बैलेंस होगा तो वही बात है, जितना ऊपर होगा उतना बड़ा जोन होगा, इसलिए ट्रेड तभी करो अगर आपको बॉटम में जोन दिख रहा है, क्वालिटी सेटअप पे ट्रेड करो प्रॉपर, जहाँ पे आपको लगता है कि मार्केट मूव दे रही है, वरना आपके स्टॉप लॉस हंट होने के ज़्यादा ही चांसेस रहेंगे। तो चलो इसका मैं चार्ट पे एग्जांपल देख लेते हैं हम एक दो, तो आपको ये समझ आ जाएगा। तो ये हमारा क्या था, बैंक निफ्टी था। ओके, बैंक निफ्टी में हमें क्लियर दिख रहा है यहाँ से हमारा मार्केट क्या हो चुका है, अप की तरफ जा चुका है। प्रॉपरली जो मार्केट है हम लोगों को क्या है, अप की तरफ मूव दे रहा है। तो चलो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मुझे एक स्ट्रक्चर दिख रहा है क्लियर, जिसने लाइक इंड्यूसमेंट लिया और स्ट्रक्चर क्या हुआ है हमारा ब्रेक। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ up down market up, and market ने क्या किया, मेरा ये फर्स्ट इंटरनल लो लिया है और ये क्लोज हो चुका है, क्योंकि लाइक अब ये क्लोजिंग हो गई है, मेरे पास एक लो भी है, मेरे पास हाई तो था जो ब्रेक हुआ एंड लो हो चुका है। इससे आगे हम कंटिन्यूशन में क्या करेंगे, अपना इजी वे में ड्रॉ कर लेंगे। तो लाइक ये था हम लोगों का इंड्यूसमेंट, इंड्यूसमेंट लिया मार्केट ने, हम लोगों का हाई कंफर्म हुआ इजीएस्ट वे में, एंड हाई कंफर्म हुआ एंड ये लाइक ब्रेक भी हो चुका है, break of structure. And like अब मेरे पास एक हाई भी है एक लो भी है। अगर मार्केट घूम फिर के इसको ब्रेक करता है तो हमारा चेंज ऑफ करेक्टर हो जाएगा, मार्केट क्या हो जाएगा, हम लोगों का डाउन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, हम लोगों का क्या हो जाएगा, डाउन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। एंड अगर कंटिन्यूशन में ऊपर जाता है तो हम लोगों को क्या हो जाएगा, वहाँ पे मार्केट ब्रेकअप ब्रेकअप करते हुए कंटिन्यू चल जाएगा। तो इधर हम अगर देखेंगे मार्केट में, देखो लाइक यहाँ पे आप चेक करो, कैंडल ने हाई लिया है, मीन्स ये इनसाइड नहीं है, पहली चीज ये, इसलिए ठीक है। कुछ लोग पूछते हैं पीसी होना जरूरी है, जी हाँ पीसी का होना थोड़ा जरूरी है, क्योंकि कई बार क्या होता है हम लोगों को कंफ्यूजिंग हो जाती है लाइक मोबाइल में देखने में, ठीक है। मोबाइल का हम स्ट्रक्चर डायरेक्ट नहीं देख पाते के लिए, जिस कारण क्या हो जाती है प्रॉब्लम्स हो जाती है, इसलिए पीसी का होना थोड़ा जरूरी है, ठीक है। अब देखो ये हाई था, ये लो था, अब हम जोन ड्रॉ करेंगे तो लाइक ये जोन था पहले बॉटम में, तो आप देखो ये क्या हो गया था आपका यहाँ पे मिटिगेट। ओके, नेक्स्ट ऊपर आए मिटिगेट मिटिगेट, जस्ट आपको दिख रहा है ये एक कैंडल का जोन हमारे पास बचा हुआ था, ये वाली कैंडल का क्या था हमारे पास, सिर्फ जोन बचा हुआ था जहां से हमें क्या करना था, ट्रेड लेना था। एंड मार्केट आया, मार्केट आपको ट्रेड यहाँ पे देके भी गया, लाइक ये वाला लेवल हमारा इस तरीके से था एंड ये BOS and break of structure तक हमारा टारगेट रहता है। एंड मान लो इसका जो भी हम फॉलो करते हैं फिफ्टी परसेंट पे हमने ऐसे एंट्री लगाई, लाइक इस तरीके से, सेफर साइड हमारा स्टॉप लॉस थोड़ा इसके बॉटम में, एंड ये हमारा टारगेट इसमें रहता है, ठीक है। ये क्या रहता है हमारा इसमें टारगेट यहाँ पे रहता है। तो फर्स्ट टारगेट हम लोगों को यहाँ पे हिट हुआ है। नेक्स्ट अटेम्प्ट में बी यू एस हो गया, after break of structure up trend में था तो सबसे पहले लो कंफर्म हुआ। अब लो जब आप लोगों को कंफर्म हो गया, आफ्टर लो अब बात करेंगे हम कि हमारा हाई कंफर्म हो। तो हाई कंफर्म करने के लिए मार्केट के लिए क्या जरूरी है, इंड्यूसमेंट। तो आप देखो ये सब इनसाइड है, इसका हाई इसने ब्रेक किया। अब तो देखोगे मार्केट ऊपर फिर नीचे फिर ऊपर, देन नेक्स्ट अटेम्प्ट में मार्केट ने क्या करा, आपका ये वाला इंड्यूसमेंट यहाँ पे ले लिया, इंड्यूसमेंट लिया, आपका हाई कंफर्म, ठीक है। अब हाई कंफर्म होने के बाद हम देखेंगे हमारे पास जोन का है। तो लाइक देखो गैप अप तो एक तरह से इम्बैलेंस की तरह ही होता है। तो इधर अगर हम बात करें हमारे जोन की, वेज अवर जोन, तो देखो ये एक कैंडल था पूरा का पूरा, जो हमारे पास क्या था, जोन था, जो हमारे पास क्या था, एक जोन बचा हुआ था। इसको हम रिफाइन कर सकते हैं, लाइक आप लोअर टाइम फ्रेम में जाके, जैसे मैंने पहले की भी वीडियोस में बताया, उस तरीके से क्या कर सकते हो आप लोग इसे रिफाइन करके देख सकते हो। तो ये हमारा था, लाइक टारगेट क्या रहेगा हम लोगों का, ये वाला। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट ने प्रॉपरली लिक्विडिटी को भी क्या किया है, ग्रैब किया है। लिक्विडिटी भी क्या हुई है आप लोगों की यहाँ पे प्रॉपरली हंट हुई है इस तरीके से। अच्छा एंड अच्छा मूव हमें मार्केट ने यहाँ पे दिया है, काफी शानदार। एंड लाइक ये जब ब्रेक हुआ आपका यहाँ पे, तो ये क्या हुआ आपका बी यू एस। बट अभी जैसे आप देख पा रहे हो ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं हुआ है, ठीक है, क्योंकि क्लोजिंग नहीं हुई है। तो याद रखना जब तक क्लोजिंग नहीं होगी तब तक आप लोगों का ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं कंफर्म होता। तो जब क्लोजिंग होगी तभी बी यू एस होगा। तो लाइक नेक्स्ट अटेम्प्ट में इस कैंडल के ऊपर से आप देखो क्लोजिंग मिल गई यहाँ पे, तो ये वाला बी यू एस आपका क्या हो गया, कंफर्म। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर जैसे आपका कंफर्म हुआ लाइक ये वाला, तो आपके पास आपका लो भी कंफर्म हो गया है ये वाला, ठीक है। ये लो आपका कंफर्म, ये हाई कंफर्म करने के लिए हम वेट कर रहे थे कि मार्केट क्या करे हमारा इंड्यूसमेंट को ले एटलीस्ट। देन आप देखो आगे मार्केट का जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, इस तरीके से मार्केट ने अपना इंड्यूसमेंट लिया, इंड्यूस सॉरी मार्केट ने अपना इंड्यूसमेंट लिया। इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपका हाई सिंपल बेस पे कंफर्म हुआ। हाई कंफर्म होने के बाद अब आप जोन देखोगे तो एक एक्सट्रीम जोन लाइक हमारे पास ये बचा हुआ है, एक इंड्यूसमेंट से नीचे एक वैलिड पुल बैक पे। तो आप देखो वैलिड पुल बैक देखोगे तो लाइक यहाँ पे कहीं भी पुल बैक नहीं है, सिर्फ ये वाला आपका एक प्रॉपर वैलिड पुल बैक था। ये वाला क्या था आपका प्रॉपर एक वैलिड पुल बैक था जिस पे से मार्केट आया ऑलमोस्ट। अगर इसके भी हम फिफ्टी परसेंट पे एंट्री लगाते लाइक इस तरीके से, stop loss safer side, target हमारा यही रहेगा इसमें भी मेन, ठीक है। एंड लाइक आप देखो ये आपका यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा था, लिक्विडिटीज को ले रहा था। ये भी क्या थी आपकी यहाँ पे लाइक लिक्विडिटी ठीक है। एंड इसको जब ब्रेक करेगा तो वो होगा आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, क्योंकि मार्केट क्या आप लोगों का डाउन ट्रेंड है। बट आप देख लो मार्केट एक सप्लाई से घूम रही है बार बार, ठीक है। यहाँ पे जो सप्लाई है मार्केट उस एक सप्लाई बिकम रेजिस्टेंस पे अभी घूम रहा है बार बार, ठीक है। एंड नेक्स्ट अटेम्प्ट में हमारे पास यहाँ पे जो हो सकता है मार्केट क्या मूव क्रिएट कर सकता है, लाइक आप देखो मार्केट यहाँ से चल रहा है इस तरीके से लोअर साइड, ठीक है। तो मार्केट को हम लिख लेते हैं B side, B side liquidity, ठीक है। बाय साइड की ये लिक्विडिटी रहेगी क्योंकि इसके नीचे जस्ट हमारा एक्सट्रीम जोन है। तो अभी क्या ट्रैपिंग चांसेस हो सकते हैं, मे बी मार्केट घूम फिर के यहाँ पे लिक्विडिटी ग्रैब करें एंड इस जोन से आपको एक और मूवमेंट आपको अच्छा खासा दे सकता है। तो इस तरीके से क्या करते हैं हम लोग अपने जोन को ड्रॉ करते हैं। लाइक आप लोगों को पता होगा, देखो जोन ड्रॉ करने के यही लेवल है। इसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं अपने जोन्स को ड्रॉ करते हैं। होप आप लोगों को समझ आएगा ना। आप देख लो one is to four almost, one is to six, one is to six and यहाँ पे भी हम यही एंट्री ऑलमोस्ट लेंगे। तो आप देख लो आ, कितने तरीके से मार्केट एंट्री देती है। सेम रूल होता है, कोई डिफरेंस नहीं है। बारह दिसंबर से ये मार्केट अभी तो एक महीने में मार्केट ने इसमें तीन एंट्री दी है। देखो कुछ लोग होते हैं कि पंद्रह मिनट में, जी देखिए पंद्रह या पाँच मिनट में भी आप ट्रेड कर सकते हो, बट उसके जो टीपी होंगे वो उसके हिसाब से होंगे, ठीक है। जितना बड़ा टाइम फ्रेम होता है जोन उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। बड़े टाइम फ्रेम का डिमांड बड़ा होता है एंड वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कंपेयर फिफ्टीन या फाइव मिनट के हिसाब से, ठीक है। फाइव मिनट में करो आप, five minute, one minute, thirty second, like वो छोटा सेटअप है, छोटी एंट्री लो बीस तीस पॉइंट और बाहर हो जाओ। बढ़ेगा उसमें वेट मत करो, बड़े में वेट करो, लाइक वन आवर हो या फोर आवर हो। कुछ लोग बोलते हैं एंट्री नहीं मिलती, काफ़ी लेट मिलती है, बट जब मिलती है तो सारा रिकवर करती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। एंड जोन देखने के लिए सिर्फ एक इंड्यूसमेंट के बाद एक एक्सट्रीम जोन, इन दो पे देखते हैं। एक होता है फीवो, वो हम बताएंगे आपको फिर कभी फीवो पे किस तरीके से देखते हैं, गोल्डन रेशियो पे। तो फिलहाल आपको फोकस करना है जोन देखने के लिए। पीआईओ क्या होता है, ठीक है, पीओआई होता क्या है, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है क्या, या ऑर्डर ब्लॉक क्या है, या डिमांड, ये सब अलग अलग नाम है। तो आप सिंपल से हम इसको बोलेंगे ऑर्डर ब्लॉक। तो ऑर्डर ब्लॉक हमारा क्या है, उसको हम किस तरीके से देखें, आपको पता लग गया है। ऑर्डर ब्लॉक देखते हुए हमें कहाँ कहाँ देखना है और उसके ऊपर इम्बैलेंस होना जरूरी है एंड क्या क्या चीज़ें हमारे लिए उसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो सभी चीज़ें आपको पता होनी ज़रूरी है। होप आप लोगों को इससे समझ आया होगा कि ऑर्डर ब्लॉक हम लोग कहाँ देखते हैं, किस तरीके से देखते हैं। तो इसी के साथ जो ये हमारा कंसेप्ट था व्हाट इज ऑर्डर ब्लॉक, वो यहाँ पे कंप्लीट हुआ। हम मिलेंगे आपको अपने नेक्स्ट टॉपिक में।